इससे जुड़े अलगलग कार्कम हम हिस्सा ले रहे हैं। ऐसे ही ये कार्कम इस महिने की शुरुवात में मेगाले में हुआ। मेगाले के बहदूर युद्धा यू टिरोथ सींजी की पुन्यतिधी पर लोगों ने उन्हें याग किया। टिरोथ सींजी ने खासी हिल्स पर नियंत्रण करने और वहां की संस्कृति पर पहार करने की अंग्रेजों की साजीस का जमकर दिरोथ किया था। इस कार्कम में बहुत सारे कलाकरों ने सुन्दर प्रस्तितियां दी इतियास को जिन्दा कर दिया। इसमें एक कार्निवल का आयुजिन भी किया गया। जिसमें मेघाले की महान संस्कृति को बड़े ही खुबसूरत तरीके से दर्शाया गया। अपसे कुछ हपते पहले करनाटका में अमृता भारती कन्ड़ार थी। नाम का एक अनूठा अभियान भी चलाया गया। इसमें राज की 75 जगों पर आजहादी के अमृत महुत्सव से जुड़े बड़े भव्यकारकम आयुजित किये गये। इनमें करनाटका के महान स्वतंतरता सेनानियों को याद करने के साथ ही स्थानी ये साहितिक उप्रब्दियों को भी सामने लाने की कोशिश की गई। साथियों इसी जुलाई में एक बहुती रोचक प्रयास हुआ है जिसका नाम है आजहादी की रेल गाड़ी और रेल्वे स्टेशन। इस प्रयास का लक्ष है कि लोग आजहादी की लड़ाई में भारतिय रेल की भुमिका को जाने। देश में अनेक ऐसे रेल्वे स्टेशन है जो स्वतंतरता आंदुलन के इतिहास से जुड़े हैं। आप भी इन रेल्वे स्टेशनों के बारे में जानकर हैरान होंगे। जारखन के गोमो जंक्षन को अब आधिकारी ग्रूप से नेताजी सुभास चंद्रबो जंक्षन गोमो के नाम से जाना जाता है। जानते हैं क्यों दरसल इसी स्टेशन पर काल काम मेल में सवार होकर नेताजी सुभास ब्रिटिस अप्षनों को चक्मा दिने में सफ़र रहे थे। आप सभी ने लखनों के पास काकोरी रेल्वे स्टेशन का नाम भी जरूर सुना होगा। इस स्टेशन के साथ राम प्रसाद बिस्बिल और असफाक उल्ला खान जैसे जाबाजों का नाम जुड़ा है। यहां ट्रेन से जा रहे हैं अंग्रेजों के खाजाने को लूट कर वीर करांतिकारियों ने अंग्रेजों को अपनी ताकत का परीचे करा दिया था। आप जब कभी तमिल नाडू के लोगे से बात करेंगे तो आपको थुथुकुडी जिले के वांची मनियाची जंक्षन के बारे में जानने को मिलेगा। यह स्टेशन तमिल स्वतंतरता सेना नी वांची नाथन जी के नाम पर है। यह वही स्थान है जहां 25 साल के युवा वांची ने ब्रिटिश कलेक्टर को उसके किये की सजा दी थी। साथियों यह लीश काफी लंबी है। देश भर के 24 राज्यों में फैले ऐसे 75 रेलवे स्टेशनों के पहचान की गई है। इन 75 स्टेशन को भावती खुबसूर्ती से सजाय जा रहा है। इनमें कई तरह के कारेकमों का भी आयोजन हो रहा है। आपको भी समय निकालकर अपने पास कैसे इतियासिक स्टेशन पर जरूर जाना चाहिए। आपको स्वतंतरता अंदोलन के ऐसे इतियास के बारे में विस्तार से पता चलेगा जिन से आप अंजान रहे हैं। पास पास के स्कूल के विध्यार्थियों से आगरह करूँगा। टीचर से आगरह करूँगा। कि अपने स्कूल के छोटे-छोटे बच्चों को ले करके जुरूर स्टेशन पर जाए। अब पूरा घटना क्रम उन बच्चों को सुनाएं, समझाएं। मेरे पैरे देश्वासियों, आज आजी के अमरुत महोसव के तहत, 13 से 15 अगस तक, एक स्पेशल मुवमेंट हर घर तिरंगा। हर घर तिरंगा का आयोजन किया जा रहा है। इस मुवमेंट का हिस्सा बनकर, 13 से 15 अगस तक, आप अपने घर पर तिरंगा जरूर फहराएं या उसे अपने घर पर लगाएं। तिरंगा हमें जोडता है, हमें देश के लिए कुछ करने के लिए प्रेरित करता है। मेरा एक सुझाव ये भी है, कि 2 अगस से 15 अगस तक, हम सभी अपनी सोचल मीडिया प्रोफाइल पिक्चर में तिरंगा लगा सकते हैं। वैसे के अब जानते हैं, 2 अगस का हमारे तिरंगे से विशे सम्मन्द भी है। इसी दिन पिंगली वेंकेया जी की जन्मजेंती होती हैं, जिनों ने हमारे राष्ट्रिय द्वज को डिजाइन किया था। मैं उन्हें आदर पुर्वक्सतर धांजली अर्पित करता हूं। अपने राष्ट्रिय द्वज के बारे में बात करते हुए, मैं महान क्रांतिकारी मेडम कामा को भी याद करूंगा। तिरंगे को आकार देने में उनकी भूमी का बेहत महत्वपुन रही है। साथियों, आज हाजी के अमरित महोत्सों में हो रहे इन सारे आयोजनों का सबसे बड़ा संदेश यही है, कि हम सभी देश स्वासी अपने करतवे का पूरी निश्चा से पालन करें। तभी हम उन अन गिने त्वतंतरता सेनानियों का सपना पूरा कर पाएंगे, उनके सपनों का भारत बना पाएंगे। इसलिए हमारे अगले पचीस साल का यह अमृतकार हर देश वासी के लिए करतव्य काल की तरह हैं। देश को आजहात कराने हमारे वीर सेनानी हमें यह जिम्मेदारी दे कर गए हैं। और हमें इसे पूरी तरह निभाना है। मेरे प्यारे देश वास्यों, कोरोना के खिलाब हम देश वास्यों के लड़ाई अब भी जारी है। पूरी दुनिया आज भी जूज रही है। होलिस्टिक हेल्थ केर में लोकों की बढ़ती रूची ने इसमें सभी की बहुत मदद की है। हम सभी जानते हैं कि इसमें भारतिय पानमपारिक प्रधतियां कितनी उप्योगी हैं। कोरोना के खिलाब लड़ाई में आयूश ने तो बैस्विक स्तर पर एहम भूमी का निभाई है। दुनिया भर में आयूवेत और भारतिय आउशदियों के प्रती आकरशन बढ़ रहा है। यह एक बड़ी वज़े है कि आयूश एक्सपोर्ट में रिकॉर्ड तेजी आई हैं। और यह भी बहुत सुखद है कि इसक्षेतर में कई नए स्टार्ट अप्स भी सामने आ रहे हैं। हाली में एक ग्लोबल आयूश इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन समीट हुई थी। आप जानकर हैरान होंगे कि इसमें करीब दस हजार करोड रुपिये के इन्वेस्टमेंट प्रपोजल्स मिले हैं। एक और बड़ी एहम बात यह हुई है कि कोरोना काल में आउशदिय पोधों पर रिसर्च में भी बहुत बृद्धी हुई है। इस बारे में बहुत सी रिसर्च स्टडिस पबिश हो रही है। निश्दिर रुप से एक अच्छी शुरुवात है। साथियों देश में विविन्य प्रकार के आउशदिय पोधों और जड़िबुटियों को लेकर एक और बहतरीन प्रयास हुआ है। अभी अभी जुलाई महिने में इंडियन वर्चुल हर्वेरियम को लॉंच किया गया। यह इस बात का भी उदारन है कि कैसे हम डिजिटल वर्ल का इस्तमाल अपनी जड़ों से जुड़ने में कर सकते हैं। इंडियन वर्चुल हर्वेरियम प्रिजर्व प्लांट्स या प्लांट पार्ट्स की डिजिटल इमेजीज का एक रोचक संग्रह है जो की वैप पर फ्रिली अवेलेबल है। इस वर्चुल हर्वेरियम पर भी लाग से अधिक स्पेसिमेंस और उन से जुड़ी साइन्टिफिक इन्फरमेशन उपलब्द है। वर्चुल हर्वेरियम में भारत की बॉट्रोनिकल डावरसिटी की सम्रुद्ध तस्वीर भी दिखाई देती हैं। मुझे विश्वास है इंडियन वर्चुल हर्वेरियम भारतिये वनस्पतियों पर रिसर्च के लिए एक इम्पोर्टन रिसर्च बनेगा। मेरे प्यारे देश वाजियों मन की बात में हम हर बार देश वाजियों की ऐसी सफलताओं की चर्चा करते हैं जो हमारे चहरे पर मीठी मुस्कान बिखेर देती हैं अगर कोई सक्से स्टोरी मिठी मुस्कान भी बिखेरे और सुआद में भी मिठास बरे तब तो आप इसे जरूर सोने पर सुआगा कहेंगे हमारे किसान इन दिनों शहत के उतफादन में ऐसा ही कबाल कर रहे हैं शहत के मिठास हमारे किसानों का जीवन भी बदल रही हैं उनकी आई भी बढ़ा रही है हर्याना में यमना नगर में एक मदमख़ी पारक साथी रहते हैं सुभास कंबोच जी सुभास जी ने वैज्यानिक तरीके से मदुमक्खी पालन का प्रशिचन लिया इसके बाद उन्होंने केवल छे बॉक्स के साथ अपना काम शुरू किया था आज वो करीब दो हजार बॉक्सेस में मदुमक्खी पालन कर रहे हैं उनका शहत कई राज्यों में सप्राई होता है जम्मू के पल्ली गाउं में विनोत कुमार जी भी डेड़ हजार से जादा कॉलोनियों में मदुमक्खी पालन कर रहे हैं उन्होंने पिछले साल रानी मक्खी पालन का प्रशिक्षन लिया है इस काम से वो सालाना पंद्रा से बीस लाख रुपिय कमा रहे हैं करनाटका के एक और किसान है मदुकेश्वर हेगडे जी मदुकेश्वर जी ने बताया कि उन्होंने भारत सरकार से पचास मदुमक्खी कॉलोनियों के लिए सबसेड़ी ली थी आज उनके पास आठ सो से ज़्यादा कॉलोनिया है और वो कई टन शहद बेचते हैं उन्होंने अपने काम में इनोवेशन किया और वो जामुन शहद तुल्शी शहद आमला शहद जैसे वानस्पतिक शहद भी बना रहे हैं मधुकेश्वर जी मधूत पादन में आपके इनोवेशन और सफरता आपके नाम को भी सार्थक करती है साथियों आप सब जानते हैं कि शहद को हमारे पारंपारिक स्वास्त रिज्ञान में कितना महत्व दिया गया है आविवेद गरंथों में तो शहद को अमरित बताया गया है शहद न केवल हमें स्वात देता है बलकि आरोग्य भी देता है शहद उत्पादन में आज इतनी अधिक संभावनाए हैं कि प्रफेशनल पढ़ाई करने वाले युवा भी इसे अपना स्वरोजगार बना रहे हैं ऐसे ही एक युवा है यूपी में गुरोपूर के निमिद सी निमिद जी ने बिटेक किया है उनके पीता भी डॉक्टर है लेकिन पढ़ाई के बाद नौकरी की जगध निमिद जी ने स्वरोजगार का हैसला लिया उन्होंने शहद उत्पादन का काम शुरू किया क्वालिटी चेक के लिए लखनाओं में अपने एक लेब भी बनवाई निमिद जी अब शहद और बी वैक्स से अच्छी कमाई कर रहे हैं और अलग-अलग राज्यों में जाकर किसानों को प्रसिछित भी कर रहे हैं ऐसे युवाओं की महनत से ही आज देश इतना बड़ा सहद उत्पादक बन रहा है आपको जानकर खुशी होगी कि देश से सहद का निरियाद भी बढ़ गया है देश ने नेशनल बीकिपिंग एन हनी मिशन जैसे अभ्यान चलाए किसानों ने पुरा परिश्रम किया और हमारे शहद की मिठास दुनिया तक पहुँचने लगी अभी इस ख्षेतर में और भी बड़ी संभावनाय मोजूद है मैं चाहूँगा कि हामारे युवा इन अवसरों से जूड कर उनका लाब लें और नई संभावनाओं को साकार करें मेरे प्यारे देश मास्यों मुझे हिमाचल प्रदेश से मन की बात के एक सुरुता स्रिमान आशिष बहल जी का एक पत्र मिला है उन्होंने अपने पत्र में चंबा के मिंजर मेले का जिक्र किया है दरसर मिंजर मक्के के फूलों को कहते हैं जब मक्के में मिंजर आते हैं तो मिंजर मेला भी मनाय जाता है और इस मेले में देश भर के परियाटक दूर दूर से हिस्सा ने निकली आते हैं सहियोग से मिंजर मेला इस समय चल भी रहा है आप अगर हिमाचल गुमने गए हुए हैं तो इस मेले को देखने चमबा जा सकते हैं चमबा तो इतना खुबसुरत है कि हांके लोग गीतों में बार-बार कहा जाता है चमबे एक दिन ओना कने महिना रहना यानि जो लोग एक दिन के लिए चमबा आते हैं वे इसकी खुबसूरती देखकर महिने भर यहां रह जाते हैं साथियों हमारे देश में मेलों का भी बड़ा सांस्कृतिक महत्परा है मेले जन मन दोनों को जोडते हैं हिमाचल में वर्षा के बाद जब खरिप की फसले पकती हैं तब सितंबर में शिमला मंडी कुल्लू और सोलन में सैरी यह शैर भी मनाये जाता है सितंबर में ही जागरा भी आने वाला है जागरा के मेलों में महासु देवता का आवान करके बिसु गीत गाये जाते हैं महासु देवता का यह जागर हिमाचल में शिमला किंदोर और सिर्मोर के साथ साथ उत्राखन में भी होता है साथ क्यों हमारे देश में अलग-अलग राज्यों में आदिवासी समाज के भी कई पारंपारिक मेले होते हैं इन में से कुछ मेले आदिवासी संस्कृति से जुड़े हैं तो कुछ का आयोजन आदिवासी इतिहास और विरासत से जुड़ा है जैसे कि आपको अगर मुखा मिले तो तिलंगना के मेडारम का चार दिवस्य समक्का सरलंबा जात्रा मिला देखने जरूर जाईए इस मेले को तेलंगना का महाकुम कहा जाता है सरलंगना जात्रा मेला दो आदिवासी महला नाईकाउं समक्का और सरलंगना के सम्मान में मनाय जाता है ये तेलंगना ही नहीं बल्कि छत्तिजगर्ट, महाराष्टर और आंध प्रदेश के कोया आदिवासी समुदाय के लिए आस्ता का बड़ा केंद्र है आंध प्रदेश में मारी दम्मा का मेला भी आदिवासी समाज की मानिताओं से जुड़ा बड़ा मेला है मारिदम्मा मेला जेश्ट अमावासया से असाड अमावाशया तक चलता है और यहां का आदिवासि समाज इसे शक्ती उपासना के साथ जोडता है यहीं पुर्वी गोदावरी के पेद्धा पुरम में मारिदम्मा मंदीर भी है इसी तरह राजस्तान में गराशया जन जाती के लोग वैशाख सुक्लच चतुरदर्शी को सियावा का मेला या मनखारो मेला का आवजिन करते हैं चतिस गण में बस्तर के नाराणपूर का मावली मेला भी भावत खास होता है पास ही मद्द प्रदेश का भगोरिया मेला भी खोड़ प्रसिद्ध है कहते हैं कि भगोरिया मेले की शुरुवात राजा भोज के समय में हुई है तब भिल राजा कासुमरा और बालुन ने अपनी अपनी राजधानी में पहली बार ये आयोजन किये थे तब से आज तक ये मेले उतने ही उत्सां से मनाई जा रहे हैं इसी तरह गुजरात में तन्हने तर और माध्वपुर जैसे कई मेले बहुत मशूर है मेले अपने आप में हमारे समाज जीवन की उरजा का बहुत बड़ा स्रोत होते हैं आपके आसपास भी ऐसे ही कई मेले होते होंगे आधुनिक समय में समाज की पुरानी कडिया एक भारत सेष्ट भारत की भावना को मजबूत करने के लिए बहुत जरूरी है हमारी युवाओं को इनसे जरूर जुड़ना चाहिए और आप जब भी ऐसे मेलों में जाएं वहाँ की तस्वीरे सोशल मीडिया पर भी शेयर करें आप चाहें तो किजी खास हैस्टेक का भी इस्तवाल कर सकते हैं इसे उन मेलों के बारे में दूसरे लोग भी जानेंगे आप कल्चर मिनिस्ट्री की वेबसाइट पर भी तस्वीरे अपलोड कर सकते हैं अगले कुछ दिन में कल्चर मिनिस्ट्री एक कमपडिशन भी शुरू करने जा रही हैं जहां मेलों की सबसे अच्छी तस्वीरे बेजने वालों को इनाम भी दिया जाएगा तो फिर देर नहीं कीजिए मेलों में घुमिए उनकी तस्वीरे साजा करिए और हो सकता है आपको इसका इनाम भी मिल जाए मेरे प्यारे देश वाचियों आपको ध्यान होगा मन की बात के एक एपिसोड में मैंने कहा था कि भारत के पास टॉइज एक्सपोर्ट में पावर हाउस बनने की पूरी ख्षमता है मैंने स्पोर्ट और गेम्स में भारत की समरुद्य विरासत की खास तौर पर चर्चा की थी भारत के स्थानिय खिलोने परंपरा और प्रकृती दोनों के अनुरूप होते हैं इको फ्रेंडली होते हैं मैं आज आपके साथ भारतिय खिलोनों की सफलता को शेर करना चाहता हूँ हमारे यंग्स्टर्स, स्टार्ट अप्स और एंटरप्रस के बूते हमारी टॉइ इंडिस्ट्री ने जो कर दिखाया है जो सफलता हैं हासिल की है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी आज जब भारतिय खिलोनों की बात होती है तो हर तरफ वोकल्फ और लोकल्ट की ही गुंच सुनाई दे रही है आपको यह जानकर भी अच्छा लगेगा कि भारत में अब विदेश से आने वाले खिलोनों की संक्या लगातार कम हो रही है पहले जहां तीन हजार करोड रुपे से जादा के खिलोने बाहर चे आते थे वहीं अब इनका आयात सत्तर पतिशत तक घट गया है और खुशी की बात यह है कि इसी दोरा भारत ने दो हजार छेसो करोड रुपे से अधिक के खिलोनों को विदेशों में निर्यात किया है जबकि पहले तिन सो चार सो करोड रुपे के खिलोने ही भारत से बाहर जाते थे और आप तो जानते ही हैं कि यह सब कोरोना काल में हुआ है भारत के टॉय सेक्टर ने खुद को ट्रांक्फर्म करके दिखा दिया है इंडियन मैनिफेक्टरर्स अब इंडियन माइथालोजी हिस्ट्री और कल्चर पर आधारी खिलोने बना रहे हैं देश में जगर जगर खिलोने के जो क्लस्टर्स हैं खिलोने बनाने वाले जो छोटे छोटे उद्यमी हैं उन्हें इसका बहुत लाव हो रहा है इन छोटे उद्यमियों के बनाए खिलोने अब दुनिया भर में जा रहे हैं भारत के खिलोना निर्वाता विश्व के प्रमुख ग्लोबल टॉय ब्रांच के साथ मिलकर भी काम कर रहे हैं मुझे ये भी बड़ा अच्छा लगा कि हमारा स्टार्ट अप सेक्टर भी खिलोनों की दुनिया पर पुरा ध्यान दे रहा है बेज खेतर में कई मज़ेदार चीजे भी कर रहे हैं बैंगलुरु में शूमी टॉय नाम का स्टार्ट अप इको फ्रेंडली खिलोनों पर फोकस कर रहा है गुजरात में आर्किजू कमपनी ए आर बेज फ्लेश कार्ड्स और ए आर बेज टोरी बुक्स बना रही है पूने की कमपनी, फन्वेंशन लर्निंग, खिलोने और एक्टिविटी पजल्स के जरिये सायंस, टेक्नोलोजी और मैस में बच्चों की दिल्चस्पी बढ़ाने में जूटी है मैं खिलोनों की दुनिया में शांदार काम कर रहे ऐसे सभी मेनिफेक्चरस को, स्टार्ट अप्स को बहुत बहुत बधाई देता हूँ आईए, हम सब मिलकर भारतिय खिलोनों को दुनिया भर में और अधिक लोगप्रिय बनाएं इसके साथ ही मैं अभिभावकों से भी आग्रह करना चाहूँगा कि वे अधिक से अधिक भारतिय खिलोने पजल्स और गेम्स खरीदे साथियों, क्लासरूम हो या खेल का मैदान आज हमारे युवा हर खेत्र में देश को गवरवानवित कर रहे हैं इसी महिने पीवी सिंदु ने सिंगापोर ओपन का अपना पहला खिताब जीता है निरत चोपरा ने भी अपने बहत्रीन प्रदर्शन को जारी रखते हुए वर्ल एतलेटिक चेंपियनशिप में देश के लिए सिल्वर मेडल जीता है आरलेंड पेरा बेडमिंटन इंटरनेश्टन में भी हमारे खिलाडियों ने ग्यारा पदक जीत कर देश का मान बढ़ाया है रोम में हुए वर्ल कैड़ेट रेस्लिंग चेंपियनशिप में भी भारतिये खिलाडियों ने बहत्रीन प्रदर्शन किया हमारे एतलेट सूरज ने तो ग्रेको रोमन इवेंट में कमाल ही कर दिया उन्हें ने 32 साल के लंबे अंतराल के बाद इस इवेंट में रेस्लिंग का गोल मेडल जीता है